प्रेंट्स हमारी आज की युवापीडी देश के भविष की करनधार है वहीं भविष के नेशन बिल्डर्स भी हैं इसलिए आज की युवापीडी को एमपावरिंग करने का मतलब है भारत के भविष को एमपावर करना इसी सोच के साथ 2022 के बजेट में एजुकेशन सेक्टर से जुड़ी पांच बातों पर बहुत जोड़ दिया गया है पहला युनिवर्सलाइजेशन अब क्वालिटी एजुकेशन हमारी सिक्षा व्यवस्ता का विस्तार हो उसकी क्वालिटी सुधरे और एजुकेशन सेक्टर की चमता बढ़े इसके लिए एहम निरने लिए गए हैं दूसरा है स्किल डेवलप्मेंट देश में डिजिटल स्किलिंग इकोसिस्टिम बनें इंड़स्ट्री 4.0 की जब चर्चार चल रही है तो इंड़स्ट्री की डिमांड के हिसाब से स्किल डेवलप्मेंट हो इंड़स्ट्री लिंकेज बहतर हो इस पर ध्यान दिया गया है तीस्तरा महत्वपुण पक्ष है अर्बन प्लानिंग और डिजाइंग इसमें भारत का जो पुरातन अनुभव और ज्यान है उसे हमारी आज की सिख्षा में समाहित किया जाना आवशक है चोता एहम पक्ष है इंटरनेशनलाईजेशन भारत में वर्ल्ड क्लास विदेशी युनिवर्सिटियां आए जो हमारे आउद्योगी छेत्र है जैसे गीप सिटी है वहाँ फिंटेक से जुड़े समस्तान आए इसे भी प्रोसाहित किया जाए पांचवा महत्वपुर्पक्ष है ए बी जी सी यानि एनिमेशन विज्यूल इफेक्स गेमिंग कोमिक इन सभी में रोजगार की अपार संभावना हैं एक बहुत बड़ा ग्लोबल मार्केट है इसे पुरा करने के लिए हम भारतिय टेलेंट का कैसे इस्तमाल बढ़ाएं इस पर भी उतना ही ध्यान दिया गया है ये बजेट नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को जमीन पर उतारने में बहुत मदद करने वाला है अखराएं दिया टेलेंगे लिए औरकेशन दिया ग्लोबल मार्वचेशन दिया गया है